जब आपके 10 डॉलर बनते हैं तो उसके बाद में आप identity verification करते हो, pin के लिए apply करते हो उसके बाद में जब आपके घर पे डाक के माध्यम से pin का एक आप envelope आता है जो लिफापा उसके बाद में आप Google AdSense pin से आप अपना pin verification करते हो, address verification address verification करने के बाद में आपको bank add करनी पड़ती है, तो याने आज के वीडियो में मैं आपको bank add करना है किस-किस step को follow करना है, सारी जानकारी आपको एक-एक करके बारी की से सिखाऊंगा वीडियो को अंतर देखना, वीडियो को इसकितना करना और वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को like कर देना नमस्कार मित्रो मैं हूँ सोलंकी और आप देख रहे मेरे YouTube चैनल सोलंकी कम्पेटर मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकोन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले लेटिस्ट वीडियो के notification आपको time to time मिलते रहे यहां पर मेरे एक सिष्टर का चैनल है तो इस चैनल में याने मैं याने बेंक को एड करके भी बताओंगा उनके Google में ठीक है Google Adsense में सौरी ठीक है तो उनका याने identity verification भी complete हो चुका था पीन का याने लिफापा भी आ गया था उसके बाद में उन्होंने address verification भी कर दिया था बट उन्होंने bank को add नहीं किया था तो आज के वीडियो में मैं उनके AdSense में bank को add करके भी बता देता हूं तो यहाँ पर आपके सामने दिखिए यहाँ पर balance का option आ रहा है इसके पास में three dot का Nissan आ रहा है आपको three dot पर click करना है और यहाँ पर आपको view payment पर click करना है view payment पर click करने के बाद में आपके सामने ऐसा interface आएगा वो भी मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर इनके your यानि यहाँ पर जो भी earning यह वो यहाँ पर इनकी बता रही है उसके नीचे यहाँ पर transaction आ रहे है इसके लावा setting आ रही है यहाँ पर आपके सामने how you get paid यह option आ रहा है इसके यहाँ पर नीचे option आ रहा refreshing होगा उसके बाद में आगे का process आपको बताता हूं अब यहाँ पर अपने सामने ऐसा option आता देखिए add a payment method यहाँ पर लिखा हुआ है add a new wire transfer detail यहाँ पर to receive payout by wire transfer contact your bank to access rate and fees bank account must be located in India and US dollar currency ठीक है यहाँ पर आपको beneficial ID यहाँ पर optional है कुछ नहीं डालना है यहाँ पर name on bank account यहाँ पर bank account का नाम लिखना है ठीक है account holder का ठीक है उसके बाद में यहाँ पर आपको bank का नाम लिखना है उसके बाद में IFC code डालना है Swift code डालना है और account number डालना है और retype account डालना है ठीक है तो उपर जो option है ना यहाँ पर name of bank account account holder का आपको नाम यहाँ पर डालना है ठीक है उसके बाद में bank का नाम डालना है IFC code डालना है, swift code डालना है और account number डालना है, confirm account number डालना है उसके बाद में यहाँ पर आपको check mark लगाना है उसके बाद में आपको save करना है तो यहाँ पर मैं फटापट से उनके detail को feel करते हैं तो फिर आगे का process आपको बताता हो तो आप देखिए, यहाँ पर मैंने उनका नाम डाल दिया बैंक का नाम डाल दिया और swift code डाल दिया, IFC code डाल दिया इसके इलावा account number डाल दिये यहाँ पर मैं security purpose के लिए उनके यहाँ पर सुचना को blur करूँगा और यहाँ पर देखिए, आपको re-enter यहाँ पर लिखा हुआ देखिए यहाँ पर optional में, for, future, credit for अगर यहाँ पर कुछ अगर आप करना थाते हैं तो नहीं तो कुछ नहीं यहाँ पर आपको कुछ नहीं लिखना उसके बाद मैं set is primary payment method पर यहाँ पर check mark लगाना उसके बाद मैं आपको यहाँ पर करना save यहाँ पर मैं save कर देता हूँ save होने के बाद में आपकी यह bank add हो जाएगी अब मैं आपको bank भी बता देता हूँ कि देखिए बहाँ पर add हो गई है अब देखिए यहाँ पर यह bank add हो गई देखिए इनकी यहां पर आ गई इसके अलावा यहां पर और भी कोई payment method आप add कर सकते हो अधर्वाइस कोई भी और भी bank है अगर आप उसमें भी एगर आपको payment लेना है तो आप यहां पर add payment method का एक और option दिया गया है यहां पर भी आप otherwise bank भी add कर सकते हो ठीक है तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर देना मेरे चैनल पर पहली बार तो मेरे चैनल को subscribe कर देना साथ में bell icon को press कर देना ताकि मेरे आने वाले latest वीडियो के notification आपको time to time मिलते रहे अब अगर back आकर जैसे यहां पर three line पर क्लिक करेंगे यहां पर payment के option पर जाएंगे ठीक है payment पर payment के option प अब भी अपनी बैंक को एड कर सकते हूं